आपको सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेस कर लें नोटफिकर सब्सक्राइब कर लो के लिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अंत्तक देखे और स्क्रीप ना करें क्योंकि आज मैं आप लोग के साथ इमेजिस भी लाई हूँ लास्ट में आप लोग को मैं कुछ-कुछ इमेजिस से भी दिखाऊंगी क्योंकि एंटियोज सिनियर्ट के एकजाम में इमेजिस भी पूछे जाते हैं तो देखे आज के सबसे पहला कोस्ते हैं कि एमेजिस से बंकर तजयार हुई- बहुत है keeping equally आपकी बंकर तजयार हुए 1905 में नें 155 में बनकर तजयार हुई हैं आपसा को इनाने मिन आ तो यह दोनुवू कव और कहा हुआ तो हुसाइन का जन्म जो की है 1915 में पंधरपूर में हुआ था नेक्स्ट है अकबर पदमसी का जन्म की सहर में हुआ तो अकबर पदमसी का जन्म आपका मुंबई में हुआ पेंटिंग लेडी विज वीना किसकी चिदरकारी है तो हुसाइन की चिदरकारी है Meta Escape Land Escape Series किसकी है तो Meta Escape Land Escape Series अकवर पदमसी का है अकवर पदमसी बहुत ही important artist है एंटी ये इसी नेट के लिए ये एक घंटे का crash course है वीडियो को अंत तक देखें बार बार कह रही हूं केजी सिरुमन्यम का पूरा नाम क्या है तो केजी सिरुमन्यम का पूरा नाम आपका कलपती गनपती सुप्रमन्यम है यानि की दो नंबर लास्ट नंबर सही है कलपती गनपती सुप्रमन्यम इस दी राइट आंसर ये देखें मैं यहाँ पर आप लोगों दिखा देती हूं इस इज केजी सुर्मन्यम का जर्म कब हुआ तो इनका जर्म जो है 1924 में हुआ केजी सुर्मन्यम को पदम विभुसन किस वर्स मिला तो 2012 में केजी सुर्मन्यम को पदम विभुसन से नमा जा गया केजी सुर्मन्यम को और किस नाम से जाना जाता है तो उन्हें मनीदा के नाम से जाना जाता है एहमद नगर किस इसकुल के अंग या भाग है तो एहमद नगर आपका डिक्कन इसकुल के अंग या भाग है यानि कि एहमद नगर जो है डिक्कन इसकुल का है एक पार्ट है कबीर और आईदास के चितरकार कौन है तो फकिरिल्ला खान है ये questions KBS, NBS के लिए बहुत important है रामपुर्वा बुल मुर्ती कहां संग रही थे रामपुर्वा बुल मुर्ती आपका राश्टपती भवन नई दिल्ली यानि कि President Palace, New Delhi में संग रही थे बहुत important questions है अभी तक में चार से पांच मेर पूछा जा चुका है और KBS, NBS, JSV, TGT, PGT सारे एक्जाम में ये questions पूछे जाते हैं C.E.S.T.M. यानि कि Lion Capital Sarnath किस फथर से बना है तो polished sandstone से मतलब कि polished sandstone से बना है ये भी बहुत important questions है दिदार गंज यक्षी किस काल का है सब दिदार गंज यक्षी आपका मोरी काल का है मैं आप लोग को बोलूँगी कि दिदार गंज यक्षी की images देखके जाए उनके हाथ में चौड़ी बीरर है और भी उन्होंने क्या गहने पहने है सब देखके जाएं क्योंकि हो सकता है कि ऐसे questions आपको anti-educinate में दे दिये जाए image की रूप में और आपको मोलेंगे solve करने के लिए next ने कला का विरोधिसा सक कौन था तो कला का विरोधिसा सक औरंग जेब था सभी जानते है नतराज कांस मुर्ती की भंगिमा पहुंचाने तो नतराज जो है आपका चोल पीरियट से विरोंग करता है मुगल लगू चितरकाला की अबदी क्या थी तो 16th to 19th century AD थी चितरकला नैंसुक कहां के रहने वाले थे चितरकला नैंसुक जसरोटा के रहने वाले थे ये question से मुझे लगता है कि 2018 में पूछा गया था एलोडा का निर्मान किस सासक ने किया था एलोडा का निर्मान रास्टकूट सासक ने किया था फ्रेंड्स आप लोग मुझे चाहें तो यहां पे फॉलो कर सकते है यह रहा हमारा फेस्बुक आइड़ी यहां पी आप मुझे यह कर सकते हैं नीच्ट आ अभी पड़ा है जितर एलवय यालियी मुरक्का को क्या कहते हैं इंगली सेमें तो चार है चारो का नाम देख करके जाएज़ेगा जिसे है सेड है लाइन है गोड़ा है हाथी है और क्या है साड बैल है तो ये आप लोग अच्छे से देख के जाएगा मैं चारो किधर कौन सी है मात्र देवी के मूर्थिया कहां से प्राप्त हुए मात्र देवी के मूर्थिया मोहन जोदरों से प्राप्त हुए स्रिंगारदान कहां से प्राप्त हुआ है तो स्रिंगारदान भी मोहन जोद्रों से ही प्राप्त हुआ है सिंदु घाटी का पूर्वी केंदर कौन सा है तो सिंदु घाटी का पूर्वी केंदर आलम गीड़पूर है फ्रेंट्स में पूरे आप लोग को सौ कोश्टिंस से भी ज्यादा कोश्टिंस करवाने वाली हूँ तो वीडियो को अंतक देखे फिर एक नीचे दिये के विकल्पों में से धनराज भगत की मुर्थी का चैयन करे तो धनराज भगत के इसमें से मुर्थी जो है वो है सीवा दानसिंग याद रखेगा सीवा दानसिंग जो है धनराज भगत की मुर्थी है नेकश्टे क्राइच अंहर्डियाने की अंसुकी चीछे किन की किरिती है तो ये आपका अमरनाथ सहेगल का है नीचे दिये गए बिकलपों में से तयाब महता की पेंटिंग का पहचान करें तयाब महता की पेंटिंग का नाम है सेलिब्रेशन और ये जो है डिप्टिक है ऑईल ऑन कैनवास है नाग जी पटेल की है बहुत इंपॉर्ट जैसा कि नाग जी पटेल है अमानात सहगल हो गया धनराज बगत हो गया और मान लेजे कि एक देवी परसादरा चौतरी ये चारों को दे सकता है कि आप क्रिनोलोजिकल में सजाएं तो क्रिनोलोजिकल जैसा की इसे बटेमा ब्रूज़ जरूर नेक्स्ट इन बॉन्डेज मुर्थी की कलाकार द्वारा बनाया गया उन्दी मदर्स लैब परदोस दाश गुप्ता ने बनाया पहचान करें या क्या है तो या एक मुर्ती है Group 1890 की अस्थापना किस वर्ष हुई है तो Group 1890 की अस्थापना 1963 में हुई है 1963 में हुई है नेक्षि़ देबर्थ अफ भेनस पैंटिंग किस कलाकार की किरती है तो देबर्थ अफ भेनस पैंटिंग जो है आपका संद्रो बोति चेली का है बहुत है important questions है और आप देखके जाएगा जैसे कि सेंटरो बहुत चरे के और भी काम है तो जैसे कि पारीजी मयानो है दिबरत भीने से और भी है तो उन सब का आप क्रिनोलोजिकल देखके जाएगा कि कौन सी पेंटिंग पहले बनी है पूछे जाते हैं अन्री जिस नेट में पालो उचलो का जन्म कहा हुआ है तो पालो उचलो का जन्म जो है टसकनी में हुआ है कला सब्द की उत्पत्ति किस भासा से हुई है यह आपको संस्रीज भासा से हुई है और यह आपको KBS NBS के एक्जाम के लिए important है खजुराहों का निर्मान किसके सासनकाल में हुआ था तो खजुराहों का निर्मान चंदेल के सासनकाल में हुआ था बहुत ही इंपॉर्टन्ट कोईस्टिन से खजुराहों का निर्मान चंदेल के सासनकाल में हुआ था तो जगनात दोड़ा बनाई गई है मैरेज प्रोसेसल सब दारा सिका लगोचितर किस कलाकार की रचना है तो ये आप लोग का है हाजी मदनी की नेक्स्ट है गुलाम मुहमद सेख का जन्म कहा हुआ तो सभी जानते होंग और नहीं जानते हैं तो यहाँ भी याद कर लिए कि गुलाम मुहमद सेख का जर्म जो है सुरेंद्र नगर में हुआ था सुरेंद्र नगर और सुरेंद्र नगर कहा है तो गुजरात में है तो याद रखेगा कि गुलाम मुहमद सेख का जो जनम हुआ है वो गुजरात में तो हुआ है लेकिन गुजरात के कौन से जगह में हुआ अगर ये पूछे तो आपका सुरेंद नगर हो जाएगा कौव वाज़ी राइट आंसर निलीमा सेख का जनम किस वर्स हुआ तो निलीमा सेख का जनम जो है 18 नमबर 1945 को हुआ निलीमा सेख ने मास्टर्स की दिगरी कहां से प्राप्त की सभी जानते होंगे कि महाराते सयाजीरा यूनिवर्सिटी याने की MSU से प्राप्त की निलीमा सेख किस वर्स मास्टर्स दिगरी प्राप्त की 44 नमबर तो 1971 में उनने मास्टर्स दिगरी प्राप्त की निलीमा सेख का जन्व कहा हुआ तो ये दिल्ली से भी लाओं करती है इनका जन्व दिल्ली में हुआ था रोजगार स्रीज किस ने चित्रित किया बहुत है था रोजगार स्रीज जो है निलीमा सेख ने ही चित्रित किया था इन मेंशे किस कलाट को 1913 में पदम सरी आवार्ड से नवाज आ गया तो गुलाम मुहमद सेख को इस तरह से कोईस्टन पूछा जा सकता है कि चार आपशन्ते दे और पूछे कि पदम सरी आवाड़ से किसे नवाज आ गया याद रखेगा नेक्ष ने गुलाम मुहमस सेख को किस वर्ट पदम भूसन से ना वाज आ गया तो 2014 में ने कि यहाँ से कुश्टन सिधा ये बन के आ रहा है कि इनको जो है पदम सरी आवार्ड और पदम भूसन दोनों मिला है ठीक है गुलाम मुहमस सेख को पदम सरी और पदम भूसन दोनों मिला है तो पदम सरी मिला था इनको 1983 में और पदम भूसन मिला था इनको 2014 में गुलाम मुहमस स और लंदन के कौन से इससे प्रपढ़े हैं तो A.R.C.A. से गुलाम मुहमाद सेख को रोयल कॉलेज अपाथ लंदन से कौन सी उपाधी प्राप्त हुए तो A.R.C.A. गुलाम मुहमाद सेख ने B.F.A. ने M.F.A. की देगरी कहां से प्राप्त की तो सभी जानते हैं कि उन्होंने भी M.S.U. से किये हैं यानि कि महाराज साजी राय यूनिवर्सिटी में उन्होंने 1961 में पेंटिंग में मास्टर्स की डिगरी प्राप्त की हैं फ्रेंड्स एक बड़ मैं आप लोगो दिखा देना चाहते हूं कि आज क्या क्या बढ़ाऊंगों ये दिखें बहुत सारी चीज़ें आपको लेके आए हूं तो आएए स्टार्ट करते हैं आज का पहला कुश्टिंग में इल्मूनियम प्लेट को एच करने के लिए किस चीज़ की जरूस होती तो नाइटरिक एसीड याद रखेगा नाइटरिक एसीड एचिंग के लिए पूछा जाएगा कि एचिंग में क्या चीज़ का हम इस्तिम करते हैं और नाइटरिक एसीड के स्वर्त प्लेट वे स्टेमाल होता तो आता है एल्म crash को इच करने के लिए जब आप नाइटरिक एसीड में एल्मीनियम प्लेट को डालेंगे तो वह धिर-धिर गल्वना ऋचर्व हो जाता है और जिस जगह पे आप माननेजे कि यह आप आप यह लगा देते हैं तो इस जगह पर प्लेट रियक्ट नहीं करता है बट यह जो पार्ट है खाली ढ़ा जाता है उस जगह प्लेट रियक्ट करना शुरू कर देता है अब देखिए लिथोग्राफी एण ऑफ सेट वाटर इस कॉमन फैक्टर इन प्रेंटिंग यानिकी यहाँ पेकुशन सीम्पल यह पूछ रहा है कि वाटर किसमें जुच किया जाता है तो लिथोग्राफी एण ऑफ सेट यह दोनों में ही जो है वाटर बहुत ही कॉमन पानी का इप्योग किस चीजों में किया जाता है वहां पे आप लोगों को option में serigraphy दे दे उडगड़ दे दे लीथोग्राफी दे और भी कोई एक दे तो आपको याद रखना है कि serigraphy में और उडगड़ में पानी की जरुवत नहीं होती है बहुत लीथोगराफी और इसे मैं कैसे याद रखती हूं पता है कि इसमें ये पुछदार है कि सिल्क प्रिंटिंग में जब हम बनाते हैं तो उस सर्फेस को बनाने जब सिल्क प्रिंटिंग में हम जो सर्फेस बनाते हैं उसको फोटो सेंटेटिव बनाने के लिए कौन से चीज का यूज करते हैं क और इसको हमें ऐसे याद रखती हूं जैसे कि सौर्ट को मगर हम देखे तो पीडी हो रहा है तो आप लोग यह याद रखिए पीडी को उल्टा करके कि डीपी इसको पूटासियम डाक्रोमेट और यह कुर्सें दो तीन बार एंटी यह जिसी नेट में पुछा गया तो इसका फिर से मैं समझा दे रही हूं कि सिल्क प्रिंटिंग में सर्फेस को फोटो सेंस्टिटिव बनाने के लिए पोटासियम डाक्रोमेट का इस्तेमाल किया जाता ह मैं आप लोगों मैं और या ्जाम्पल देना चाहांँगी। और यहां पर मानने जिए कि यह यहां पर मानने पोटासियम डाक्रोमेट का यूज करते हैं तब जाके जो सर्फेस है फोटो सेंटिटिव हो जाती है नेक्स्ट यहां पर हम बात कर रहे हैं कि कौन कौन से प्रिंट मेकर है थर्टी नमर थर्टी नमर देखें रेंबरां विलियम ब्लैक पाबलो पिकासो इजे प्रिंट मेकर यह लोग पेंटर भी है रेंबरां आप लोग जानते हैं कि पेंटर हैं विलियम ब्लैक भी पेंटर हैं बट कभी कभी जो पेंटर हैं वह सकल्प्टर भी ह साथ साथ प्रिंट में कर भी हैं तो यह कोई से साफ लोग कंशूज मत हुएगा पूछा जाता है इवेन हो सकता है कि इसको सरीज में दे दिया जाए कि रेम ब्राउन विल्यम ब्लैक और पाबलो पिकासो को आप इसमें करें और प्रोमिलोजी में सजाएं तो याद रखेगा कि सबसे पहले रेम ब्लैक होगा उसके पाबलो पिकासो को आपके पहले के आर्टिस्ट है उसके बाद आपका विल्यम ब्लैक थे और पाबलो पिकासो आいた है फिर ठ्योडरो जली कौल सकाल जो है एक पेंटर है और ये चाड़ो ही जो मैए आपको नाम हो रहेंग रा मुल्यॉमिंटन भ्लैक पाप्लब पिकास्व और थ्योडरो जलीा। बहुत important है इनके painting ज़रूर देखके जाए, date देखके जाए, कौन-कौन से काम किये हैं देखके जाए, अगर aging किये हैं तो aging के अगर camera की कुछ important काम है उसको ज़रूर देखके जाए next है आपका correct sequence in original origin camera, sorry उससे पहले मैं पिकासो के बारे में कुछ कहना चाहूंगी पिकासो जो है आपका blue period में काम किये है, pink period में काम किये है, आज आप लोगो homework दे रही हूं कि आप लोगो बताना है कि कोमेंट करके कॉमेंट बॉक्स में और पीकासो और बहुत इंपॉर्टन पेंटिंगें ली लेसको और गुयर निका तृप यह सब पेंटिंग creative जीह डिरूर्डेका हो गया और क्योंकि हो सकता है कि प्यापलो पिकासो की और भी दो-तीन पेंटिंग एड़ कर दिया जाए और बोले कि क्रोनलोजी में आपकी जी इसलिए या फिर ऐसा हो सकता है कि जब हम लोग तर्क और अर्गुमेंट में हम एंटियूसिनेट में कॉस्टन्स पूछे जाते हैं या फिर हो सकता है कि एंटियूसिनेट में कॉस्टन्स इस तरह से भी नाया है अगर हम कॉस्टन्स देखें तो ऐसा होता कि एक कॉस्टन्स से को आप A B C D E में डिवाइड कर देते हैं और पूछ लेंगे कि चलिए पापलो पिकासो एक पेंटर है पापलो पिकासो की पेंटिंग ग इस तरह से कुछ हम सही होगए साफिस और जी के एक उसमें साफ पूछा जाता है नेक्स्ट हम बात करेंगे करेक्ट सिक्वेंस इन ओरिशन टेमपल कुश्चन नमर 31 देखिए तो अमाल का कलसा खापुरी अयूधा यह जो है आर्खिट्रिक्ट्रल टरम से पहले भी मैं आप लोगो बताई थी कि जब भी आप लोगो यहां पर पूछा जाए कि जब भी आप लोगो पूछा जाए कि कोई भी ओरिशन कोई नौट अल्ली ओरिशन टेमपल काफी साड़े जो भी इधर नौट के साइड के टेमपल हुते हैं इसमें सबसे पहले अमालक ही होता है अमालक जैसा कि आमला बोलते हैं आमला स्याद रखिया है आमला में इस तरह से भाग बना होता है यह है आपका अमालक तो आप देखिएगा हिंडू टेमपल में इस तरह की चीजे होती है अमालक के नीचे जो है आपका कलसा होता है ठीक है अमालक के नीचे जो है कलस होता है य फिर से यहां पर देखिए 32 नंबर क्रोनलोजिकल सिक्वेंसी है तो धर्मराजी का इस्टूप भाजा चैतिया दुर्गा टेम्पल ओफ एहोले एंड कुनार्क सन टेम्पल अभी मान लेजें सेम यह चार चीज को आपको ऐसे ही दे और बोलेगा कि रीवर्स में रीवर्स में आप इसको सॉल्व करें तो रीवर्स में करने के लिए इसको आप उल्टा कर देंगे सबसे पहले कुनार्क सन टेम्पल आजाएगा फिर दूर का टेम्पल ओफ एहोले आजाएगा एंदेन भाजा चैति आजाएगा एंदेन धर्मराजी का इस्टूप आजाएगा तो सबसे पहले सोपन होता है और सोपना जो है सीड़ी को बोलते हैं जब भी आप साउथ के स्कल्प्चर देखेंगे तो मान लेजे कि ये एक सीड़ी बना हुआ है जड़ने के लिए इधर सीड़ी है और सीड़ी में जो ये पाया होता है इसमें घुमा करके कुछ डिजाइन की बना होता है उसे ही हम सोपन बोलते हैं मालिजे कि कोई टेंपल पे चलने के लिए वहां पर चलते हैं मंडपा के बाद अंतराला अंतराला जहां होती है वहीं पर मुर्ती क्या होती है अस्थापित होती है तो उसको हम बोलते हैं गर्वा ग्रिया तो टेंपल आर्किटेक्चर के अगर हम ग्राउंड प्लान को देखे तो सबसे पहले सोपन होगा फिर मंडपा होगा फिर अंतराल वाइग्ष नेच्स्ट है कड़ेक्ट सिक्वेंशीं लीथोग्राफी कै उसको सही सिक्वेंश के हुआ Factory की हम ऑद करते है सब्सकारी के पानी से क्योंकि उसपे बहुत सारी गन्दगी की होती है जब आप उसे ILM water से clean करते हैं तो आपकी cleaning जो है साफ हो जाती है surface की फिर हम उस पर drawing करते हैं और drawing करने के बाद application of gum यानी की gum लगा के छोड़ देते हैं उसके बाद हम print वेगरा करते हैं तो यह जो आपका पूछा गया questions की printing के पहले का पूछा गया हो सकता है कि printing के बाद का पूछा जाए तो याद रखेगा इसके बाद application of gum करने के बाद हम लोग nitric acid से इसकी फिर सफाई करते हैं फिर इस पर wiping करते हैं wiping करने के बाद फिर हम paper डालते हैं paper डालके फिर हम print लेते हैं तो पूछने की chances यही बनती हैं तो याद रखेगा credit sequence उसे परे grinding करेंगे फिर surface cleaning करेंगे उसके बाद drawing करेंगे और application of gum करेंगे और aging जब भी हम lithography या फिर aging करते हैं viscosity करते हैं तो याद रखेगा print making में एडिसन होता है तो पूछ दिया जाए कि Edison किस चीजों में use होता है और आपको option दे दे painting, ceramic, graphics और sculpture तो Edison हमेशा ही याद रखेगा कि Edison print making में graphics याने की छापा चितरन में ही होता है next question से chronology of the print makers print makers की देखें यहाँ पर chronology पूछी गई है तो 39 number questions है आपका मिसेल, वल्गेमट, उटावियो, लियोनी, रेंबरा, एंड विलियम होगार्थ यह चारो ही print maker है और इनको chronology में सजाने बोलाता है देखें अभी हम थोरा दर पहले बात कर रहे थे ना print maker के बारे में और देखें यहाँ पर यही questions आ गया है कि एक print maker को बोलेंगे chronology में सजाने, एक sculpture को बोलेंगे chronology में सजाने और एक ceramic को दे सकते हैं, अगर ceramic को नहीं देंगे सजाने के लिए तो ऐसा पूछ सकते हैं कि इस artist में से ceramic artist को पहुंचाने मालेजिए कि देविपरशाद राय चोधरी देदे, इडा चोधरी देदे, घूुचरन शी देदे और जूर्ष망 भड दे दे तो इसमेंसे देविपरशाद राय चोधरी छोड़के तीनों ही सरामिक artist हैं, इडा चोधरी घूरह जूर्ष ना भड तो याद रखेगा तो एक्रिनोलोजी बोला है सजाने के लिए और इसी को अगर रिवर्स में बोल दे सजाने के लिए कि प्रिंट मेंगर को रिवर्स में सजाए तो आपका पहले विल्यम होगाट अठा जाएगा फिर डेमबरा फिर उटा वियो लियोने और उसका दमी सकेल वोलगेमर्ट तो ये जो है सबसे पहले बोर्न हुए है इसलिए इसको पहले रखा गया है उसके बाद इनका जन्म हुआ उसके बाद रेमबरा का जन्म हुआ और उसके बाद विल्यम होगाट को आप लोग हमेशा एसेंडिंग डिसेंडिंग को याद रखे का बहुत बढ़ आप यही नही पात है कि आरोही क्या है अब रोही क्या है और questions आप लोग गल्दी करके चले आते हैं तो समझा देती हूं आरोही का मतलब बढ़ते करम यानि कि जिनका चन पहले हुआ है और अब रोही मतलब घढ़ते करम मतलब 100 उसके बाद 90 फिर 70 फिर 60 और ascending descending को इंगलिस में बोलते हैं आरोही अब रोही चालिस नमबर देखिए correct chronology of sculptures पूछा गया sculptures यानि कि मुरतियों को पूछा गया अब देखिए यहां पर दे दिया है मोखा भ्यास, स्रिंगार, ट्वाइलेट, दाबूल अब देखिए कितना difficult है यह चीज़ करना मुझे अभी याद नहीं है कौन से sculptures के हैं तो अभी देखिए यहां पर यह काफी थोड़ा सा मुझे difficult यह questions दीख रहा है तो ऐसे questions अगर आप नहीं जान पाते हैं तो आप तुक्का मारके आगे बढ़ जाईए क्योंकि anti-agucinate में तो minus marking है नहीं next is 41 number correct sequence of the sculptures यहां पर देखिए कितने सारे sculptures से questions पूछे गए हैं कि उनके chronology को आप लोग बताएं यहां देखिए यहां भी sculptures, यहां भी sculptures, यहां पर print maker, यहां पर print maker से ही questions है यहां पर फिर architecture से तो हर चीज़ पूछे जाते हैं तो यहां पर option में आपका है अजित चक्रवर्ती, एमधर्मानी, राघव कनेरिया यह questions अभी फिर आएंगे सामने, अच्छे से देखिए यहां पर हाँ 41 number chronology sequence of the sculptors तो अजित चक्रवर्ती सबसे पहले आएंगे, फिर एमधर्मानी आएंगे, उसको बद राघव कनेरिया आएंगे, फिर जहनक जहनकार नरजरी आएंगे और इसमें सबसे important आप लोग का है राघव कनेरिया, राघव कनेरिया के काम को देख के जाएंगे, इससे एक questions बनते हैं next है metal casting of holocaust wax image, यानि की wax जो की metal casting का process है, जिसे हम holocaust wax image कहते हैं, उसका process बताया गया है, उसको कैसे करेंगे यानि की chronology में, तो सबसे पहले हम mold बनाते हैं, making of mold, फिर fix runner करते हैं, फिर firing of mold करते हैं, फिर fill core करते हैं, ये questions भी हमेशा anti-agricionate kvies image सभी में पूछे जाते हैं, तो मैं आप लोग से request करूँगी, कि ये questions आप लोग अच्छे से रट ले, अगर ये याद रही होता है, तो आप रट ले, कि making of mold यानि की MF, fix runner यानि की FR, firing of mold यानि की FM, और fill code यानि की FC, इस तरह से याद कर ले, MF, FR, FM, FC यानि की MF से हो गया, making of mold, FR से हो गया, fix runner, FM से हो गया, firing of mold, और FC से हो गया, fill code, इस तरह से आप लोग short form करके याद कर सकते हैं, अब हम यहाँ पर देख रहे हैं 16 number questions देखिएगा bird is an effect achieved on metal तो यह questions आपको पूछे जाएंगे कि bird क्या है तो याद रखेगा bird जो है एक effect है जो कि metal में यूज़ किया जाता है bird कहां से आ रहा है तो bird आपका print making के term से आ रहा है तो bird का effect हम किस चीज़ में अचीब करते हैं तो metal में अचीब करते हैं याद रखेगा next is 17 number graphic image editing program introduced by adobe यह सभी जानते हैं मतलब यह आपको computer से questions पूछ दिया गया है और graphic से ही related है graphic image editing program introduced by adobe यानि कि यह कुछ आगया कि graphic में जो की है editing program को किस ने introduced कर वाया था तो adobe ने कर वाया था जिससे कि हम लोग जानते हैं adobe photoshop है तो यह graphic image की editing के लिए बहुत ही helpful किया है तो ऐसे questions unexpected होते हैं और पूछ दिया जाते हैं next है lesage more 80 number यह जो lesage more है यह किस ने कहा था तो यह ludwig miss vander rohe ने कहा था उसके बाद है इवान चार्मेफ एन थोमस गिजमर डिजाइन दी logo of Gerox तो Gerox के लोगों को किस ने डिजाइन किया था तो Gerox के लोगों को डिजाइन किया था इवान चार्मेफ एन थोमस गिजमर ऐसे questions पूछने जाने के संभाबना एक दो रहती है और definitely इसके answers बहुत कम लोग जानते हैं तुक्का मारगे ही करते हैं तो ऐसे questions को skip कीजिए इसलिए मैं कहते हूँ कि जब भी आप अन्टियो जिसी नेट में अपनी तैयारी पूरी करते हैं तब जाके आप 60 से 70 questions solve कर पाते हैं क्योंकि उससे ज़्यादा question solve करना बहुत मुस्किल होता है और जानते भी नहीं क्योंकि 10-20-30 questions ऐसे ही होंगे जो आपको नहीं आता है और आपको घबडाने की ज़रुत नहीं है नेक्स है निकोलस जेंसन डेवलेट फूल Romen Type Phase for the first time यानि की निकोलस जेंसन जो है Romen Type Phase को develop किये थे कब सबसे पहले सबसे पहले यानि की Romen Type Phase को किसने complete develop किया तो थो निकोलसन जेंसन का अब देखिiksi है यहाँ पर 19 numberquier questions 20 number बहुत ही important भी है और ऐसे कोई से हम लोग बढ़के भी नहीं जाते हैं नेक्स्ट है करेक्ट सिट्वेंस नोर्थ तो साउट इन इंडिया 21 नमबर तो अभी जो है टेमपल से आप लोग को दिये गए हैं और अगर नोर्थ बोले तो सबसे पहले नोर्थ तो नोर्थ हमें सबसे पहले आपका हो जाएगा मारतंद उसके बाद हो जाएगा संगोल फिर हो जाएगा भीम बेटका उसके बाद हो जाएगा जग्या पेट्टा नेश्ट है reverse chronological monuments देखे reverse पूछा है तो ये सब चीज ध्यान से बढ़ा किजी कि क्या पूछा गया है reverse पूछा है कि क्या पूछा है reverse मतलब आपको उल्टा सजाना है तो सबसे पहले उल्टा में क्या हो जाएगा monuments की बात की है ये वीडियो मैं आप लोगो complete वीडियो डाल दी हूँ बहुत पहले डाली ठीचे साथ महना पहले वो वीडियो आप देख लेए उसमें हम साड़ा ही इसके बारे में बात की हैं जितने भी आपके architectural site हैं जैसे कि कुतुम मिनार किस चीज का बना हुआ है कब बना हुआ है किसने बनाया है ताज महल कब का बना हुआ है कौन से पत्थर का बना हुआ है किसने बनाया है दाखिल दरवाजा किसने बनाया है ऐसे करके बहुत सारे temple महाँ पे मैं आप लोगो दिखाए हूँ monuments तो उसको आप लोग अच्छे से याद कर ले तो यहां पर इस chronology में देखी रहे हैं आप लोग सबसे पहले हो जाएगा बुलन दरवाजा फिर होगा तीन दरवाजा फिर होगा दाखिल दरवाजा उसके बाद होगा अलाई दरवाजा अगर reverse में नहीं पूछते हैं रिवर्स यानि कि बुलन दरवाजा बाद में बना है उसके पहले तीन दरवाजा बना है उसके पहले दाखिल और उसके पहले अलाई दरवाजा बना है और अगर इसको रिवर्स में नहीं पूछता सिर्फ इसको कहता कि आप सही sequence में chronological monuments को सजाएं या फिर ऐसा questions रहता कि arrange these monuments in chronological sequence तो आपका सबसे पहले अलाई दरवाजा आता है फिर दाखिल दरवाजा आता है फिर तीन दरवाजा आता है एं दिन बुलन दरवाजा आता next questions की ओर चलते है नाइंटी नमबर देखे पी आर दरोज तो पी आर दरोज जो है एक सेरामिक आर्टिस्ट है याद रखेगा पी आर दरोज जो है एक सेरामिक आर्टिस्ट है तो चार सेरामिक आर्टिस्ट का नाम में बता चुकी हूँ पियार दरोज बताई हूँ, ईरा चौधरी बताई हूँ, गुरुचरंसी बताई हूँ, जोचना भट बताई हूँ, सारह ही important है, इसे आप लोग जरूर पढ़के जाएं, और मेरे पहले के वीडियो में भी सामील है, ईरा चौधरी गुरुचरंसी पे वीडियो में बना चु तो झालब ह democratic पींटर स्क फरी ओइस स्कृप्टर औ가 रैगर कै poems तो आप दो आक कुषण से चाहिंर और कि रिंपरे करे और के जह समें ठागे ङुरूर अब उब गयूरे बहुत है, बहुत बहुत है कि कले को मजबूती कौन प्रदान करता है, यह questions हमेशा पुछे जाते हैं clay को मजबूती कौन पराप्त करता है तो clay को मजबूती हमें husk से मिलती है husk से तो याद रखेगा strength to clay ऐसे questions पुछे जाते हैं कि clay को clay को यानि कि मिट्टी को किस चिस से मजबूती पराप्त होती है तो husk से next है mallard artists are known for their metal casting तो mallard artists जो होते हूं metal casting के लिए जाने जाते हैं तो याद रखेगा M से metal M से mallard मीरा मुखर जी inspired from the work of bell metal artist जैसे कि mallard artists होते हैं वैसे ही bell artists भी होते हैं और ये भी metal के लिए काम करते हैं तो bell metal artist से inspired थी कौन मीरा मुखर जी और मीरे नालनी मुखर जी दोनों sister थी तो मीरा मीरे नालनी मुखर जी जो है किस चीज को लेके काम की हैं वो सुतरी बैगरा को लेके काम की हैं सभी जानते हैं रस्षी को लेके काम की हैं वोनोंने मसाक्रे की हैं ठीक है मिरे नाननी मुखर जी के काम में कॉन से चीजों का यूज़ किया गया तो मसाकड़े याद रखेगा म, A, S, A, C, R, E या फिर सिधा याद रखेगा रस्टी, काम देख के जायेगा और मीरा मुखर जी जो है उनका काम किसे इंस्पैर था तो बेल आर्टिस्ट से और उनके काम की टेकनिक क्या थी तो डोकड़ा डोकड़ा से वो बहुत इंस्पार थी और डोकड़े से ही वो काम करती थी तो मिखिटा मुखर जी का काम जो है मेटल में होता था medium metal होता था और यह inspired भी थी bell metal artist से और यह काम करती थी डोकड़ा style में next है borax is used for purification of metal for casting तो पूछा जाए कि अगर metal को हमें purify करना है जिसके हम लोग पानी को purify करते हैं सभी जानते हैं तो उसी तरह से अगर हम metal casting के लिए अगर metal को purify करना है तो उसके लिए हम क्या चीज़ का यूज़ करेंगे तो borax का यूज़ करेंगे किस चीज़ का यूज़ करेंगे borax का यूज़ करेंगे metal casting अगर करना है और उसको purify करना है तो borax is the solution ठीक है याद रखिएगा यहाँ पे देखिए हमें मिट्टी को strength यादि मजबूती प्राप्त करने के लिए husk का यूज़ करना है और अगर casting करना है metal का तो उसको pure करने के लिए हम borax का यूज़ करेंगे dancing torso found from Mohan Jodaro is made of 13 कोटा यानि कि simple questions यह हो रहा है कि जो dancing torso Mohan Jodaro से प्राप्त हुआ है वो किस चीज़ का बना हुआ है तो वो 13 कोटा से बना हुआ है next है Krishna Reddy belongs to Hyderabad Krishna Reddy से काफी questions आते हैं और मैं बता दूँ कि Krishna Reddy जो है Stanley Hater से Krishna Reddy जो है Stanley Hater से viscosity की सिक्षा प्राप्त किये थे किस से Stanley Hater से और कहां से तो Paris हिए गये थे पढ़ाई करने के लिए वहीं पे उन्होंने Stanley Hater के अंदर जो है अपनी viscosity की पढ़ाई किये थे और इंडिया के सबसे पहले आर्टिस्ट है जिन्होंने viscosity को इंडिया में इंट्रोडियोस करवाया कौन से आर्टिस अब यह नहीं रहे हैं बहुत important question से और यह कहां से बिलॉंग करते हैं तो Hydrava से बिलॉंग करते हैं next है metal surface is needed for viscosity process यानि कि viscosity process के लिए कौन से metal का कौन से surface का यूच करते हैं imprint making aluminium plate is aged by तो imprint making aluminium plate is aged by natric acid यह questions में पहले भी करवा चुकी थी यह भी अब यहां पर देखिए यहां पर जो हम भी कह रहे थे आप लोग को पहले कि Pablo Picasso के correct sequence को आप लोग पढ़के जाएं देखिए same question 34 number यहां यही पूछा गया है कि correct sequence of the works of Pablo Picasso तो यह तो सब को पता गा कि Guernica अपने options में जब भी यह questions नहां आए तो आप लोग यह देखिएगा कि D.Evigan और Guernica तो सबसे पहले यहां पर Les D.Evigan पेंट हुआ and then Guernica Guernica उनकी last painting थी ऐसा समझ लेजिए यह आपका Spanish war पे था पूछा जागा कि Guernica का theme क्या था तो Guernica का theme था Spanish जो world war हुआ था Spanish जो world war हुआ था उसी के theme को लेके बनाए थे उसमें क्या हुआ था इनके काफी सारे friends जो है lost हो गए थे यानि कि मर गए थे उस war के दोरान तो उसी पे उन्होंने अपने friends को अपने family को memory के रूप में याद रखने के लिए ये painting बनाए थे Guernica अभी देखें यहाँ पर सबसे पहले है इनका the old guitarist जैने कि सबसे पहले the old guitarist को वो paint किये हैं फिर la wise को paint किये हैं उसके बाद Les Domesco the Avigan को paint किये हैं जो कि Les Les Domesco को Hindi में हम लोग बोलते हैं three dancer three dancing girls देखते होंगे कि तीन जान लड़की जो है dance कर रही हैं इसलिए उसको उनके term में Spanish में बोला जाता है Lee Domesal the Avigan लेकिन हिंदी में बोला जाता है three dancing girls और इसकी image भी मैं आप लोग को अभी दिखा देती हूँ फिर देखिए last painting है Guvernica तो अभी मैं कही रही थी आपको कि Pablo Picasso की काम के sequence को देख के जाए इसलिए कह रही थी अब हम देख लेते हैं Les Domescal the Avigan का image आप लोग को दिखा देती हूँ देखिए ये right hand side ये वाला है ये फोटोग्राप्स नहीं ये जो आप देख रहे हैं यही painting है यही है Pablo Picasso की painting देखिए जिसे हम बोलते है the young ladies of Avigan the young ladies of Avigan और Spanish में बोलते है Les Domescal the Avigan painted by Pablo Picasso medium oil है oil on canvas और कब paint किया गया है 1907 में paint किया गया है तो याद रखेगा और Guvernica कब paint किया गया था Guvernica 1915 में paint किया गया 1915 या फिर 19… हाँ I think 1915 में ही paint किया गया था आप लोग देख लेजेगा एक बड़ की Guvernica का date किया भी मुझे ठीक से थुरा याद नहीं है तो यही है painting Pablo Picasso की देखिए इमेज देखने से आप लोगों चीजे याद रह जाएंगी Next है chronological sequence of the scholars Question number 35 अब यहाँ पे scholars यानि कि यह scholars है कौन यह हम लोगों सबसे पहले पता करना होगा क्योंकि बहुत लोग नहीं जानते हैं तो यह scholars है यानि कि यह writer है writer है यानि कि यह लेखा का यह art historian है सीधा मैं समझाओं तो यह सारे ही आपके art historian है sorry art historian है ठीक है तो सबसे पहले है परसी ब्राउन परसी ब्राउन का जन्म सबसे पहले हुआ था उसके बाद आनंद कुमार स्वामी का जन्म हुआ है उसके बाद स्टेला करामरिस का हुआ है फिर सुजैन हंटिंग टॉन का जन्म हुआ है तो यह चारो ही art historian है परसी ब्राउन की architecture पे काफी book है आनंद कुमार स्वामी की book Indian पे और जिसे की The Transformation of Nature in Art यह book किनके द्वारा लिखी गई है तो यह आनंद कुमार स्वामी की लिखी गई है और यहाँ पे मैं आप लोग को एक चीज़ कनफर्म कर दूँ कि book and author से भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ book and author से descriptions में भी दिये हुए description में आप लोग जाके देख सकते हैं कम से कम 200 book होंगे 1500 से 200 book होंगे बहुत पहले मैं बनाई हूँ I think 7 महना पहले यह video बना चुकी हूँ book and author से आप लोग और यही color का यह color आप देख रहा है इसी color पे computer से लिखा हुआ है background यही color है उसमें white color से लिखा हुआ है same यही चीज है ऐसे ही ठीक है तो उसे आप लोग जरूर देखें उससे एक दो questions anti-agricionate कोई भी examo के VSN में सभी में पूछे जाएंगे तो फिर से request कर रही हूँ कि book and author से उसमें वीडियो बना है उसमें देख ले उसमें परसी ब्राउन के साड़े book mention है अनित कुमार स्वामी के साड़े book mention है अस्टेला प्राम्रिस के mention है और सुजेन हैंटिंग्टॉन का book उसमें mention नहीं है बड़ सुजेन हैंटिंग्टॉन की एक book है जो मैं आप लोग को थ्योद्रो जरी कॉल्ट जो है कौन से इजम के आर्टिस्ट है तो थ्योद्रो जरी कॉल्ट जो है रोमांटिसिजम से बिलॉग करते हैं और सबसे पहले रोमांटिसिजम ही हुआ था इन तीन चारों में से इसलिए रोमांटिसिजम को आगे रखे हैं गुस्ताब गुर्वे जो है रियलिजम से बिलॉंग करते हैं रुमांटिसिजम के बाद यह रियलिजम हुआ था और उसके बाद बड़ाक जो है सभी जानते होंगे कि क्यूबिजम का है और फिकासो भी क्यूबिजम से बिलॉंग करते हैं फिर है आपका Jackson Plock, तो Jackson Plock को सभी जानते होंगे कि Abstract Expressionism से बिलॉंग करते हैं इसी को अगर Reverse में बोलता तो सबसे पहले Abstract Expressionism आ जेता, फिर Cubism, फिर Rearism and then Romanticism Next है Sequence of Ground Plane in Temple Architecture जो मैं बता चुकी हूँ, फिर से Repeat कर रही हूँ सबसे पहले जगा सोपन, फिर Mandapa and then फिर Antrala and then Garvagriya सोपन किसे कहते हैं मैं आपको बता ही दी हूँ, सीड़ी की तरह बना होता है और उसके साइड में डीजाइन किया हुआ होता, उसे ही हम सोपन कहते हैं नेक्श देखिए, बुक and author से यहाँ पर कुछ लाई हूँ, उसे देख लें, बहुत important है ये NTA UJC Nate में ही पूछा गया था, ये जो आप देख रहे हैं ये चारो बुक NTA UJC Nate में ही पूछा गया था तो देखिए, सबसे पहला बुक है Likeness and Presence तो Likeness and Presence बुक है और इनके author है Hence Belting, याद कर लिजए, इसमें से एक कुछ नसाने की पूरी चांसे से Image Text Ideology, ये बुक का नाम है Image Text Ideology, जिनके author है WJT Missile नहीं भी कुछ याद रहता है, तो सुर्प ये याद रख लिए, Missile Image Text Ideology के author है Missile The End of Art, The End of Art बुक है और इनके author है Arthur Danto Arthur Danto, Caligram, Caligram बुक है, बुक का नाम है और इनको लिखे है Norman Bryson Norman Bryson, ये चारो ही बहुत important questions है इसको देख के जाए और भी बुक author से बहुत important वीडियो बनाए हैं, उसे देखे ही देखे हैं ये हो सकता है ये चार पूछ चुके तो ये चार ना पूछे जो मैं आप लोग को करवाई हूँ वो पूछ दे फिर यहां पर पूछा जा रहा है next questions कि wet paper is used in the printing of, तो wet paper जो है आपका etching में use किया जाता है, wet paper जो है गिला paper हम जब print करने समय use करते हैं etching में, ठीक है तो ये आप लोग का हो गया, next देखिए, archaeology site धौला वीरा is situated in गुजरात, यानि कि एक archaeological site है धौला वीरा सभी सुनेंगे वो कहां situated है, तो वो गुजरात में situated है मसरूर रौक कट मोनोलिथिक टेमपल आर लोकेटेशिए इन कांग्रा, यैसा पुछ रहा है questions कि मसरूर रौक कट मोनोलिथिक टेमपल जो है वो कहां located है, तो वो कांग्रा में located है रोककट मतलब तो समझी रहा है कि पत्थर को काट के बनाया गया है चटान को काट के जो है मनलोथिक टेमपल बनाया गया है जिसका नाम है मसरूर रोककट मनलोथिक टेमपल कहां है तो कांगरा में है नेक्स्ट है इंडो इस्लामिक मॉन्यमेंट अलाही दर्वाजा इस लोकेटर याने की अलाही दर्वाजा जो है इंडो इस्लामिक मॉन्योमेंट है और यह कहां लोकेट है तो यह दिल्ली में लोकेट है जीन जैक रोसु आइडिया mostly influence the artistic movement of रोमांटिसिजम तो साफ यहां से ये बात किलियर हो रही है कि जीन जैक रोसु जो है वो रोमांटिसीजम के आर्टिस्ट है और वो कौन से आर्टिस्टिक मुव्मेंट से इंफ्लूएंस थे तो वो रोमांटिसीजम से ही इंफ्लूएंस थे next है blue period दिखे हम कहा है तना कि Picasso की period का नाम है blue period और pink period जो कि आप लोगो comment करके बताना है कि blue period कब से कहा तक थी और pink period का time date क्या था और next video में मैं इसका answer reveal कर दूँगी, तो blue period जो है Pablo Paucaso के तो और paint किया गया था कहने का मतलब यह हुआ कि जब ब्लू समय वह सादे ही पेंटिंग ब्लू कलर्ट में ही बनाया थे और जब पिंक पिड़िएड तो उनकी साऄ ही पेंटिंग पिंक पिड़िएड में थी यानिकि पिंक कलर से बनाया गया था । नेक्ष्ट है शॉक टेक्टिक्स वाज introduced by Henry Mathis तो sock tactics किसके द्वारा introduced क्या गया था तो sock tactics आपको Henry Mathis के द्वारा introduced किया था questions इस तरह से पूछे जा सकते हैं कि sock tactics कौन से artist के द्वारा introduced किया गया था और option में दे सकते हैं यही मान लिज़े कि Jan, Jack, Russo ही दे दिये Henry Mathis दे दिये Pablo Picasso दे दिये और French Mark दे दिये तो right answer हो जाएगा Henry Mathis या फिर यह पूछ सकते हैं कि Henry Mathis ने कौन से tactic का introduced किया था चार option दे देंगे तो सही answer हो जाएगा sock tactics नेक्स्ट है Theodro Rosso कौन है तो Theodro Rosso 19th century के land landscape painter है Theodro Rosso 19th century के artist है और यह जो है French landscape painter है Next है Blue Horse paintings belong to तो painting का नाम है Blue Horse और यह painting किस ने बनाए है तो French Mark ने बनाए है यह question से बहुत बार पूछा गया है कि Blue Horse painting किस के द्वारा बनाया गया है तो यह French Mark के द्वारा बनाया याद रखेगा Next है आप लोग का कि हिम्मत सा studied at MSU बरोदा तो हिम्मत सा कहां से पढ़ाई किये है तो हिम्मत सा MSU यानि महारा तो इतना मैं आप लोग के लिए जाक के कर रही हूं तो आप लोग से यहीं उमीड करती हूं कि आप लोग प्लीज वीडियो को अन्तक देखें, मेरे चैनल Go Through Fine Art को सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें और कॉमेंट करके ज़रूर बताएं क नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक में चाहिए ये जो एक घंटे का क्रैस कोर्स है ये बहुत important है क्योंकि इसमें मैं पूरे ही question जो लाई हूँ and ये उजिसी net के लिए लाई हूँ और इसमें paper पुराने paper जो होलते हैं old paper जो है उससे भी मैं question चाहँ चाहँ के यहाँ पर लेके आई हूँ आप लोग के लिए जो questions हमेशा पूछे जाते हैं next है owl and bird हाँ ये बहुत important question से मैं इसे ढूंड भी रही थी अपने इसमें owl and bird जो है एक sculpture है जो की wood medium में है और इसको बनाएं कि इसने है अपने इन नाट टाइगोर ने तो याद रखेगा दो तीज बहुत important है याद रखने कि अपने इन नाट के जो sculpture है उसका medium क्या है wood medium है title क्या है तो owl and bird पूछा जा सकता है कि अपने इन नाट टाइगोर का owl and bird जो है कौन से medium में है या फिर पिर कौन से छेतर में हो सकता है painting देदे, sculpture देदे, ceramics देदे print making देदे तो याद रखना है कि owl and bird जो है एक sculpture है इसका medium wood है यानि कि लकडी से बनाया गया है और किसने बनाया है तो अपने नाट टाइगोर ने बनाया है aluminum से जो एक sculpture से बनाया है उसका नाम है flight कौन बनाया है तो peer pushkin वाला बनाया है peer pushkin वाला कौन है तो sculpture से next है sculpture vr khajuria belong to jamu यानि कि vr khajuria का जन्म कहां हुआ या फिर कहां से belong करते है तो vr khajuria jamu से belong करते है the life of a virgin नीचे उडगर the life of a virgin जो है एक आपका painting है अगर यहाँ पर wood cut लिख रहा है तो print maker हो जागा painting भी या दि life of virgin बट यहाँ पर wood cut पूछा गया तो wood cut भी है यानि कि print making से है तो the life of a virgin क्या है तो यह एक wood cut है quantity is used in चौता number questions तो quantity किस में यूज किया जाता है क्योंकि quantity में जो है oil की मात्रा होती है और lithography जब हम stone जो होता है वो बहुत dry होता है और उस पे जो भी हम pencil यूज करते हैं वो हम oil based pencil ही यूज करते हैं यानि कि उसमें आप pastel painting यूज पेस्टल यूज कर सकते हैं आप drawing करने के लिए तो quantity में जो है oil की मात्रा होती है इसलिए lithography को हम जब भी paint कर जब भी हम drawing करते हैं lithography में तो oil based की हम pencil का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे आप लोग का right answer जगा कॉन्टे कॉन्टे याद रखिएगा next है 15 number the term under cutting is related to the term under cutting is related to aging क्योंकि अंदर से उसे काटा जाता है lithography अंदर से नहीं काटते है ठीक है इसलिए the term under cutting किस से related है तो aging से related है next questions आप लोग का है bird is an effect achieved on metal यह पहले भी मैं आप लोग को बता चुकी हूँ तो आसा करती हूँ कि यह questions आप लोग को बहुत पसंद आये होंगे अगर आ रहे हैं तो please मेरे वीडियो को like, share, subscribe करें अभी आईए हम और भी आप लोग को image दिखाएंगे जैसा कि हम कहेते हैं कि image देखेंगे तो अब हम कुछ image देख लेते हैं यह देखें बहुत ही important image है और आप लोग से request कर रहे हैं कि image जरूर देखके जाएं खास करके जितने भी temples हैं south के जिसे कि मालेजी औरिसा में जो temple है पूरी या फिर जगनाथ या फिर राधरानी temple या फिर कुनार्ग ये सब जरूर देखके जाएं यह देखें बहुत ही important इसकल्प्टर पेंटर आप लोग के साथ लाएं है आप सिर्फ यह वाला ना देखें यह important नहीं है इसको cross कर देती हूं बाकि यह तीनों बहुत ही important है यह है Gustav Klint की painting जिसका नाम है kiss और यह यह है Roda का kiss और यह है आपका ब्रांकुसी, constant ब्रांकुसी का kiss यहाँ पे देखिए kiss by Rodin यह जो है marban में बनाया गया है यह वाला ठीक है यह marban में बनाया गया है यह तीनों ही जो एक kiss है लेकिन अलग-अलग artist के और बहुत important artist के हैं यह है Roda का kiss और Roda का एक बहुत important sculpture है जिसका नाम है thinker याद रखेगा thinker पूछा जाता है ठीक है तो यह है Roda का kiss यह उपर में जो painting में आप देख रहे हैं yellow color में यह है Gustav Klimt का यह बनाया गया है oil and gold leaf on canvas यह बनाया गया है 1907 से 1908 में और नीचे वाला जो देख रहे हैं यह constant brancusi का constantine brancusi का जो है यह वाला यह constant brancusi का किस है और यह बनाया गया है plaster में जिसका की date है 1907 से 1908 ठीक है तो left वाला यानि कि यह वाला जो है बनाया गया है कब 1882 इस भी में किस चीज से मारवल से यह बनाया गया है किसमे oil on gold leaf on canvas किसके दवारा गुस्तब क्लिम्ट के दवारा और यह बनाया गया है किसके दवारा constantine brancusi का तीनो का नाम क्या तीनो का नाम ही किस है और तीनों ही बहुत important artist है इससे questions पूछे जा सकते हैं next हम image देखेंगे यह इतना important नहीं है इसको मैं skip कर देती हुआ इसमें से देखिए first number और मिडिल वाला मत देखिए गा मिडिल वाला जो sketch है क्योंकि यह important नहीं है पहला जो है आपका Matthias Grunewald Matthias Grunewald जो है आर्टिस्ट है और उन्होंने यह एक पैनल में पेंट किये तो जिसका नाम है Isenheim Alterpiece Isenheim Alterpiece by Matthias Grunewald यह oil on panel है कब पेंट किया गया है 1512 से 1516 में और इसी पेंटिंग से इंस्पायर होके सालवादर दाली बनाए है सालवादर दाली crucifixion बनाए है जो कि 1924 ने बनाए थे सालवादर दाली आप लोगको मालूम होगा कि सर्यलीजम आर्टिस्ट है और इनके पेंटिंग का नाम है The Persistence of Memory और की आर्टिंग वाच बहुत नों ही जो पेंटिंग से माड़ा दोयां ही दोनो लोग को पूछा जा सकता है लाकून एंड हिजसंस जो है मारवल से बनाया गया है मारवल से बनाया गया है और यह क्या है एक हेलेनिस्टिक ग्रीस स्कल्प्चर है हेलेनिस्टिक ग्रीस स्कल्प्चर है अब यह वाला अगर हम देखे राइट साइड वाली तो यह भी लाकून है और ये किसके द्वारा paint किया गया है El Grieco के द्वारा paint किया गया है कौन सा मीडिया में Oil and canvas कब paint किया गया है 1610 से 14CA में next देख लेते हैं next भी बहुत important है देखें यहाँ पे सबसा पहला उपर वाला Crouching Venus है Crouching Venus यानि कि हम लोग Aphrodite भी कहते हैं यह वाला मारबल से बना हुआ है, क्लासिकल ग्रीस स्कल्प्चर है, नेक्स्ट अगर हम यह देखें, तो यह जो है, अलम्पिया है, एदवर्द माने का, बहुत इंपोर्टेंट है, क्या है यह, वाटर कलर स्टडी फॉर फाइनल वर्क, ठीक है, यह वाला, अलम्पिया देख क्या नाम है पेंटिंग का, ओलम्पिया नाम है, याद रखेगा, बहुत इंपोर्टेंट है, यह मैं आप लोगों को दिखा ही दी थी, कि यह आप लोगों का पाबलो पिकासो का काम है, और यह ओलों कैनवास है, 1907 में बनाया गया था, इस पेंटिंग का टाइटल है, लिस जो दिखाएंगे हैं, इसलिए से, थी, डांसर्स के नाम से जाना जाता है, यह भी देख सकते हैं आप लोग, यह इतना इंपोर्टन नहीं है, बड़ यह पूछा जा सकता है, क्योंकि, यह स्कल्प्चर जो आप देख रहे हैं, फाउंटेन स्कल्प्चर्स, यह अभी ही ब इसका नाम है फोन अमेरिकोंस, फोर अमेरिकोंस, कारावालकर आर्टिस्ट है, मारबल में बना है, 42 फीट स्कल्प्चर्स है, भ्यू फ्रोम तैत मॉदर, ठीक है, और कब बनाया गया है, 2019 में बनाया गया, इसलिए हो सकता है, क्योंकि पूछा जाए, कि नए भी एक के आर्टिस्ट मॉदर में लगाया गया है, इसका नाम है, फोन अमेरिकोंस, क्या है तो फॉन इसकी फीट कितनी है तो 42 फीट है, किस मीडियम में है, मारबल में है, अब ये देखिए, दोना तेलल्डो का ये देविड है, देविड को बहुत लोगों ने इसकुछार्व क देख लिएद सकता है कि एक ही स्कल्पचर दे दिया जायेगा कि दैविद मान लिजे है कि एक देख लिजेगा सारे दैविद का डेट भी देख लिजे गा तो यह तो दो डेविड है जो कि ब्रॉंज में बनाया गया और सिरका है 1440 सी और डेविड जो है आपका मिकल अंजिलो के द्वारा भी कार्व किया गया है जो कि बहुत ही फेमस डेविड है फिर ये देखे पीटर पॉल डूबेंस की पेंटिंग है लेफ्ट हंड साइंड में जिसका नाम है डिसेंट फ्रॉम दा क्रॉस ये वाली जो पेंटिंग है ये पीटर पॉल डूबेंस के द्वारा पेंट किये गई है इसका नाम है Descent from the Course Medium क्या है? Oil on Canvas का Paint क्या गया है? 1616 से 1617 में और ये वाली पेंटिंग जो है किसकी है? Jack Louis Davy की Jack Louis Davy जो की Neo Classy Jam Artist है Jack Louis Davy जो है Neo Classy Jam Artist है याद रखेगा और इसके ये पेंटिंग का नाम है Death of Marath Death of Marath इसकी और भी एक important painting है जो मैं आप लोगों बताना चाहूँगी उसका नाम है Oath of Marath बहुत important है पहले भी पूछा गया है यानि कि Marath जो है ओथ लेते हुए सपत लेते हुए ये भी उनके पेंटिंग का नाम है और ये Death of Marath भी उनके पेंटिंग का नाम है और आर्टिस्ट कोन है Jack Louis Davy Jack Louis Davy कौन से इजम के आर्टिस्ट है तो नियो क्लासीजम के आर्टिस्ट है और दोनों ही पेंटिंग पेंट किया गया है oil on canvas पे और Death of Marath जो कि Jack Louis Davy की दोड़ा oil on canvas पे पेंट किया गया इसका dated है 1793 नीचे में देखिए नीचे में यहाँ पे देखिए M मारात लिखा भी हुआ है यहाँ पे देखिए A मारात लिखा भी हुआ है और आर्टिस्ट का नाम क्या है तो दैविद है यह देखिए बहुत इंपोर्टेंट पेंटिंग है 3rd of May by Francisco Goya 3rd of May 3rd of May जो कि Francisco Goya के दोड़ा पेंट किया गया है Medium का गया है Oil on Canvas है और Sorry, Oil on Canvas है और कब पेंट किया गया है तो 1808 CE में पेंट किया है यह वाली जो है इसी की पेंटिंग को देखिए Francisco Goya की पेंटिंग को देखिए इंस्पार हुए थे Pablo Picasso और उन्होंने इसका नाम दिया था मसाक्रे इन कोडिया तो इंपोर्टेंट कौन सा है इंपोर्टेंट 3rd of May है ना कि Pablo Picasso ठीक है तो 3rd of May किस के दोड़ा पेंट किया गया था Francisco Goya के दोड़ा Medium किया है Oil on Canvas और कब पेंट किया गया 308 में याद रखेगा 3rd of May by Francisco Goya Short form में इसको सिर्फ गोया कहते हैं तो ये हो गया ये देखे जैक्सन पॉलॉक है जो ही काम करते फिर दिखाई दे रहे हैं ये सब आप लोग खुद पढ़ सकते हैं सिर्फ इमेज दिखा दे रही हूँ खुद से टाइटल पढ़ लीजिए और एक घंटा होने को चला है फ्रेंट्स तो अब मैं वीडियो को यहाँ पे बंद करना चाहती हूँ और आप लोग से फिर से एक वड़ आगड़ा करना चाहती हूँ कि फ्रेंट्स प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें बाड़ बार कह रही हूँ प्लीज सब्सक्राइब कर दें चैनल को लाइक करें वीडियो कैसी लगी जरूर कॉमेंट करके बताएं और जो भी क्वेडियो आप लोग की है तो बाई बाई दोस्तों, टेक केर, see you soon and have a nice day.